नमस्कार दोस्तों मैं हूँ वेक आप देख रहे हैं अपना वी रोक इन पॉप म्यूजीकल चैनल तो काफी एक लॉंग अरसे से विडियो नहीं आ रहा था है उसके लिए सौरी कहना चाहूंगा आप लोगों को लेकिन आज की खुस खबरी ये बताता हूं के यामाहा PSR F51 का बहुत ही जादा लॉंग टर्म वेटेड रिव्यू हम लेने आ रहे है आज तो ये लेकर के आ रहे हम F51 का इंडेप्थ रिव्यू और कई लोगों को कन्फूजन होती है कि क्या सर आप लोग इंस्टूमेंट भी सेल करते हैं अरे भई हम इंस्टूमेंट सेल करते हैं तभी ये डेमो दिखाते हैं आपको यदि आप पर्चेस करना चाहो तो अफलाइन हमारे स्टोर पे भी आ सकते हैं यह हमारी वेबसाइट भी है सारी डिटेल्स यहाँ पर आपको स्क्रीन के उपर मिल जाएगी और वीडियो के डिस्रिप्शन को भी चेक कर लीजेगा उसमें पर ना हो और यदी भी कन्फूजन हो तो आप हमें कमेंट्स में बता सकते हैं तो जरूर से उसका भी रिप्लाइ कर दिया जाएगा तो लोगों की कन्फूजन होती है कि CTS 200 लू, 2550 लू, F51 लू, बिगनर के लिए कौन सा कीबोर्ड यदि आप यामाहा प्रेमी हो और यामा का ही लेना चाहते तो F51 बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है या बेजिक आपको ओवर्यू दे देता हूँ, 2550 में अपने को 400 टोन मिल जाते है कही ना कही लेकिन F51 में 130 जीतने मिलते हैं लेकिन टोन की क्वालेटी काफी हुंदा और अच्छा की मेकनिजम इसके अंदर अपने को देखने को मिल जाता है तो और कोई confusion हो तो brand वगेरा select करना तो आने वाले दिनों में आपको 2550 वसिस F51 या CTS 200 वसिस 2550 या CTS 200 वसिस F51 इस तरह की confusion के भी वीडियो आपको देखना चाहते हो तो हमें description में comment में जरूर से पता दीजिएगा तो हम जरूर से आने वाले दिनों म वैसे वीडियो भी अपन ले करके आएगे तो अभी देखते हैं अपना F51 ओके तो start करते हैं आज का वीडियो जी तो अभी करते हैं शुरू आज का वीडियो अपन कीबोर्ड की build quality काफी है अच्छी मिलेगी की इस quality हम क्या ही बोले इतनी तगडी मिल जाती है इसके अंदर कि कोई कमी नहीं रहती है आप operating के लिए आप देखे तो यहाँ पर एक nominal सी three three digit की display है और कुछ भी नहीं लेकिन enough है मैं कहना चाहूंगा काफी enough है क्योंकि बस कौन सा क्या चल रहा है वो numbering ही हमें देखने की जरूरत हती learner को और पुरी functionality, transpose, tuning, metronome, song और style का volume, sync on off, sustain भी built-in म on see change कर सकते, auto power on off कर सकते, सारे keys के उपर function के साथ function को assign किया गया है और voice जो है red color के digit में लिखे गए, orange color में song और style का information हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है, तो वे काफी simple सा design है, but I have to say काफी ही useful keyboard है, तो सबसे पहले हम देखते है इसका acoustic piano sound, तो हम उसका करते है सस्टेन को on, तो सुनते है इसका acoustic प्यानो तो काफी ही अच्छा है clean सा, प्यारा सा sound मिल सकता है, जो बिल्कुल की कानों में नहीं लगता है, और एक balance level पे sweetness के साथ हमें performance करने का आनल दे सकता है, तो रही बात आज के इस वीडियो की, तो इसमें हम speaker से ही उसके ही output को direct mic से record कर रहे हैं, तो कई लोगों को confusion होती है कि नहीं आप तो फिर edit करके दे देते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, internal speaker से ही record हो रहा है direct camera के ओपर, तो ये भी आपका confusion दूर कर देते हैं अपन इसके अंदर, ठीक है? तो अभी हम देखते हैं और इसके इंडिन टोन सबसे पहले हार्मोनियम हम सुनते हैं, sustain को हम वापस off करना भूल गए, तो sustain को यही से on board हम on off कर सकते हैं, ये बैलो का effect हम सुन सकते हैं, low high हो रही है, तो अब हम इसकी कोई इंडिन स्टाइल जैसे कि भजन से सुरुवात करते हैं, नेक्स्टाइल हम देखते हैं, बॉली मिक्स नाम है स्टाइल का, और हम नेक्स्टाइल देखते हैं, इंडियन पॉप इसका नाम है, नेक्स्टाइल हम देखते हैं, तो 195 नंबर हिंदी वेलाड स्टाइल का नाम है, नेक्स्टाइल हम देखते हैं, वाल्ड से, टेम्पो अमदी इसका कम करें, स्टाइल का, वजये देखते हैं, उताइब अमदी मिक्स्टाइब ऑी हम देखते हैं, वाल्ड स्टाइल अन्दाइब आव में देखते हैं, काफी ही अच्छे वाल से वही अब सुनते हैं वाल से वही अब सर जहाजँ को मैं वहाताовा खुलेवाल सावया कि वहाता हो अर खाम पाल सावयाि वल्हा नि blinking अब साब ट्रीक वया ही की ूजाना है फिर हम सुनते हैं इसकी एक अगली स्टाइल 198 नंबर पर है केरेला इसमें हम काफी ही कुछ बजा सकते हैं जैसे के भर्दो जोली सौंग भी आ जाएगा कि अगलते हैं जाएगाफध स्कते ही काफी ही माशया का एंग एंग भी आ च्योली में हम साइखवाफद vendor देसे के जाएगाफव चयग ऐस सकते हैं झाएखव कि बजोब mandateा हैं एंग नैन संग शचती हैं एंगल जो अगल जड़ को भी में लिची का का जाया टा कुछ फिर next style हम सुनेगे which is called Rajasthani I guess yes फिर dandia यह थी इसकी इंडियन स्टाइल्स फिर दोसों एक नंबर पर कवाली आती है कर दोज़ दोसों एक नंबर पर कर दोसों एक नंबर पर कर दोस्टाइल्स तो काफी ही अच्छा कीबोर है और इसके कुछ special voices में दिखाना चाहूंको आपको इंडियन हम पहले दिखा देते हैं तो इंडियन अपने स्टाइट हो जाएगे डिलसी मर से 073 तो इंडियन है उसके दूसरी वराइटी फिर 75 नंबर का टोन हो गया अपना हार्मोनियम फिमेल वोईस पतला रहेगा यह बिल्कूल से इससे थोड़ा सा मोटा चीए डियूल रिड़ बापस 75 पे डिफरेंस बताता हूं अपको अभी 76 अभी 77 ट्रिपल रेट यह सबसे बहतर इन लगा मुझे तो यह थे हार्मोनियम अब बारी आती है से तार अब हम बजाएगे डिट्यून से तार अब बारी है एक शेहनाई तो अब हम एक इंडियन कीट है तबला की इसके अंदर तो वह एक दिखा देते हैं अलग अलग दाया बाया यह सब दिया है और एक पूरी इंडियन कीट है तो काफी ही अच्छा है और कुछ औरियंटल इंस्ट्रूमेंट जैसे के ओद के बीए किट है फिर एक डियल वाइस हम दिखा देवे आपको पियानो का डियल वाइस है तो इसको हम सस्टेन में लेते हैं कि अच्छा कर का दो अच्छा दो कर दो क्यू पियानोग स्ट्रिंग यू कर दो कर दो प्यानों के साथ एक कोरश टाइप का है कितने अच्छे प्यारे प्यारे टोन्स है कि ड्यूल हाप्स हुई तो यह ओर्गन का टोन है उसमें हम सश्टेन निकाल के एक फिर एक बहुत ही जबर्जा स्ट्रिंग का है ड्यूल स्ट्रिंग कि अच्छे एक बहुत है कि अच्छे एक बहुत है कि अच्छे एक बहुत है कि अच्छे र की अच्छेह फ्यूल स्ट्रिंग हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है कि यह कुछ बढ़िया ही उसके वॉइस हो गए तो मेरे इसाब से यह काफी ही वैलिव फॉर मनी कीबोर्ड निकल कर आता है और इसका in-depth review आप देखना चाहो तो अपनी चैनल पर description में लगाया हुआ है तो यदि अधीक महाईती आपको चाहिए इसे purchase करना चाहते हैं तो हमें दिये हुए contact पे आप contact कर सकते हैं नंबर पे तो मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद